Okay, so hello everyone, welcome to the 19th lecture of design of a steel structure, and in today's session I am going to start intermittent fillet weld and after that and we will cover the slot weld और plug weld, है ना। सबसे पहले हम लोग intermittent fillet weld देखेंगे और इसको डिसकंटिन्यूअस वेल्ड भी बोलते हैं और पिच ऑफ वेल्ड भी बोलते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे plug weld और slot weld, और उस पर डिजाइन, डिजाइन के बेसिस पे जो क्वेश्चन पूछता है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, है ना। सो ये तो है आ-, आज का मतलब क्या-क्या पॉइंट हम लोग कवर करने वाले हैं उसके बारे में मैंने बताया। So let us start the today session, है ना। सो आज का जो सबसे पहला पॉइंट मैं डिस्कस करूंगा वो है design of intermittent fillet weld और डिसकंटिन्यूअस और pitch of the weld. Intermittent means क्या होता है, अगर इसका एग्जैक्ट मीनिंग देखा जाए इंटरमिटेंट का तो क्या होता है, इंटरमिटेंट मीन्स रुक रुक कर, है ना। इंटरमिटेंट मीन्स डिसकंटिन्यूअस और you can say रुक रुक कर, है ना। तो यहाँ पे देखिए एक्चुअली ये कहाँ पे एप्लीकेबल है, यदि आपका टोटल जो स्पेस अवेलेबल है बिल्डिंग के लिए वो बहुत ज़्यादा है, है ना, वो बहुत ज़्यादा है और आपको लोड ट्रांसफ़र करना क्या होगा, कम होगा। लोड ट्रांसफ़र करना यदि कम होगा तो जब लोड ट्रांसफ़र करना कम होगा तो आपका ऑब्वियस सी बात है कि इफेक्टिव लेंथ ऑफ वेल्ड की वैल्यू भी क्या होगी, कम होगी, है ना। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, ये कहाँ पे यूज करेंगे, वो ये वहाँ पे यूज करेंगे जहाँ पे अवेलेबल लेंथ ऑफ वेल्ड तो बहुत ज़्यादा होगा, मतलब स्पेस बहुत ज़्यादा अवेलेबल होगा वेल्डिंग के लिए, लेकिन पूरा लेंथ आपको वेल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि उस पार्टिकुलर स्ट्रक्चर से आपको लोड इतना ही ट्रांसफ़र करना है, मतलब उस पार्टिकुलर स्ट्रक्चर से लोड का जो ट्रांसफ़र होना है वो बहुत कम होना है। तो जब लोड का ट्रांसफ़र बहुत कम होना है तब क्या करेंगे, इफेक्टिव लेंथ ऑफ वेल्ड की भी वैल्यू क्या होगी, कम होगी, है ना। इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू भी क्या होगी, कम होगी, है ना। अगर नहीं समझ में आता है तो देखते हैं, यहाँ पे देखिए, जैसे ये आपका real world, real engineering world का एग्जाम्पल है, है ना। जैसे क्या है, इसको प्लेट गर्डर बोलते हैं। ये अपने आप में एक चैप्टर है, plate girder and gantry girder अपने आप में एक चैप्टर है, ठीक है। तो इसको डिटेल बाद में है जो डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक I section type का होता है। गर्डर और बीम में बेसिक डिफरेंस ये है कि गर्डर है जो लॉन्गर स्पान के लिए यूज करते हैं, जबकि बीम है जो शॉर्टर स्पान के लिए यूज करते हैं, है ना। गर्डर और बीम में बेसिक डिफरेंस ये है कि जो आपका बीम है वो जो शॉर्टर स्पान के लिए यूज करते हैं और जो गर्डर होता है वो लॉन्गर स्पान के लिए यूज करते हैं, है ना। ये तो बेसिक डिफरेंस हुआ। तो ये क्या है, प्लेट गर्डर है, है ना। इसको स्टिफनर बोलते हैं, इसको स्टिफनर बोलते हैं। ये तो आपका क्या हो गया, ये फ्लेंज हो गया, ये क्या हो गया, फ्लेंज हो गया। और ये जो दिख रहा है इसको क्या बोल रहे हैं, वेब बोल रहे हैं। ये क्या है, वेब बोल रहे हैं। Let us change the colour.
ये आपका क्या है, वेब है, है ना, ये क्या है, वेब है, है ना, और ये क्या हो गया, फ्लेंज हो गया, ठीक है। तो अगर ध्यान से देखें यहाँ पे, है ना, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या करना है, लोड ट्रांसफर कराना है, लोड ट्रांसफर करना है, तो फ्लेंज का वेब से कनेक्शन किया गया है, फ्लेंज का वेब से कनेक्शन किया गया है। और उसके बाद स्टिफनर का स्टिफनर का इसको बोलते हैं स्टिफनर, इसको क्या बोलते हैं, स्टिफनर। ये वेब को सपोर्ट प्रदान करता है, ये वेब को क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है, इसको बोलते हैं स्टिफनर। जब प्लेट गर्डर देखेंगे तो वहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे, है ना। तो ध्यान से अगर देखिए तो यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पे वेल्डिंग किया है, यहाँ पे वेल्डिंग किया, फिर छोड़ दिया, फिर कुछ देर छोड़ दिया, फिर यहाँ पे वेल्डिंग किया, फिर यहाँ पे वेल्डिंग किया, फिर छोड़ दिया और फिर लास्ट में वेल्डिंग किया है, है ना। तो चार पॉइंट पे वेल्डिंग किया है, है ना, चार पॉइंट पे क्या किया, वेल्डिंग किया। ऐसा क्यों किया, देखो अवेलेबल लेंथ तो बहुत ज़्यादा है, वेल्डिंग चाहता तो पूरा भी कर सकता था, चाहता तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा लेंथ में कर देता, है ना, लेकिन उतना ज़रूरत नहीं है, उतना ज़रूरत नहीं है, है ना। तो जितनी ज़रूरत है, जितना लोड हमें ट्रांसफ़र करना है, उसके अकॉर्डिंग क्या, उसके अकॉर्डिंग क्या करेंगे, वेल्डिंग करेंगे। मतलब इफेक्टिव लेंथ का जो वैल्यू होगा क्या होगा, काफ़ी कम होगा। तो हमें कम वेल्डिंग करने की ज़रूरत है, तो यहाँ पे कर दिया, उसके बाद फिर यहाँ पे कर दिया, उसके बाद फिर यहाँ पे किया और फिर यहाँ पे किया, है ना। उसी तरह से अगर इधर देखा जाए तो कुछ दूरी दूरी पे कर देंगे, है ना, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इस तरह से मतलब फ्लेंज और वेब का जो कनेक्शन होगा वो भी क्या होगा, वेल्डिंग के थ्रू होगा, है ना। तो ये आपका रियल वेल्डिंग इंजीनियरिंग का एग्जाम्पल हुआ। नाउ पेपर में आप कैसे, आप कॉपी में कैसे बनाएंगे, है ना, जब फेयर आप बनाएंगे तो कॉपी में कैसे बनाएंगे। ये क्या है, एक टी बीम है, ये क्या है, टी बीम है। ये क्या है आपका टी बीम का, ये क्या है, फ्लेंज है, ये फ्लेंज है, और ये क्या है, वेब है। ये टी बीम का क्या है, वेब है, दोनों का कनेक्शन किया गया है। यहाँ पे वेल्डिंग से देख रहे हैं कनेक्शन किया गया है ना। तो जब फ्रंट से देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखेगा, लेकिन जब साइड से देखेंगे, जब साइड से देखेंगे कुछ इस तरह से दिखेगा, है ना। ये क्या है, वेब है, ये बीच में दिख रहा है जो क्या है आपका वेब है, ये आपका वेब है, और ये क्या है, फ्लेंज है, ये क्या है, फ्लेंज है। तो विजुलाइज करना बहुत जरूरी है चीज़ों को समझने के लिए। नाउ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वेल्डिंग किया, फिर छोड़ दिया कुछ दूर, फिर, फिर यहाँ पे किया, फिर यहाँ पे किया, उस तरह से इधर किया, इधर किया, इधर किया, है ना। तो वेल्डिंग करने का, intermittent fillet weld करने का दो तरीका हो सकता है। एक को बोलते हैं चेन इंटरमिटेंट, क्या बोलते हैं, चेन इंटरमिटेंट, है ना। दूसरे को बोलते हैं स्टैगर्ड इंटरमिटेंट। ये क्या हो गया, stagger intermittent, S T A double G E R E D, staggered intermittent, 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 stagger intermittent, है ना। मतलब पहले यहाँ किया, फिर यहाँ पे किया, फिर यहाँ पे किया, फिर यहाँ पे किया, फिर यहाँ पे किया। Now I am going to ask a simple question to you. अब एक क्वेश्चन आपसे पूछने जा रहा हूँ कि दोनों में बढ़िया कौन होगा, दोनों में अच्छा कौन होगा, दोनों में सबसे ज़्यादा अच्छा कौन होगा, है ना। मतलब दोनों में बेस्ट वेल्डिंग कौन होगा, चेन इंटरमीडिएट या स्टैगर इंटरमीडिएट, है ना। बताइए सोच के, दोनों में कौन सा बेस्ट होगा, है ना। तो दोनों में now I am going to explanation, give the explanation, है ना। स्टैगर होगा जो बेस्ट होगा, स्टैगर्ड होगा जो बेस्ट होगा। क्यों ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपने वेल्ड किया, उसके बाद फिर यहाँ पे वेल्ड किया, मतलब इस केस में जो स्ट्रेस का फ्लो होगा वो क्या होगा, स्मूथ होगा। स्ट्रेस का फ्लो क्या होगा, स्मूथ होगा, है ना। क्योंकि यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम क्या है, फर्स्ट केस में प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर तो स्ट्रेस रजिस्ट करेगा, यहाँ पे जो आप लोड लगा रहे हो रजिस्ट करेगा, फिर अचानक से वेल्डिंग खत्म हो गया, अचानक से वेल्डिंग है जो आपने प्रोवाइड नहीं किया, फिर आपने प्रोवाइड किया, फिर छोड़ दिया, फिर प्रोवाइड किया, तो यहाँ पे क्या होगा, स्ट्रेस का फ्लो कंटिन्यूअस नहीं है, जबकि यहाँ पे स्ट्रेस का फ्लो क्या है, कंटिन्यूअस है। इस तरह से, इस तरह से ये क्या है, कंटिन्यूअस है, ये कंटिन्यूअस है, है कि नहीं। इस तरह से क्या है, कंटिन्यूअस है। ये क्या है, स्ट्रेस का फ्लो इस, इसमें क्या है, कंटिन्यूअस है, जबकि यहाँ पे क्या है, कंटिन्यूअस नहीं। तो यहाँ पे अगर पॉइंट लिखना चाहें तो क्या होगा, इसको पॉइंट में बाद में मैं देख लूँगा, है ना, बाद में मैं इसको लिखा दूंगा। तो आपको याद रखना है कि इंटरमीडिएट, स्टैगर्ड इंटरमीडिएट होता है जो बेस्ट होता है, है ना, in comparison to chain intermediate. Chain intermediate क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेस का फ्लो है वो स्मूथ होता है, स्ट्रेस का फ्लो है जो स्मूथ है, है ना, स्ट्रेस का फ्लो क्या है, स्मूथ है, जबकि यहाँ पे क्या है, स्ट्रेस का फ्लो स्मूथ नहीं होता है, ठीक है। Now let us see the important point, let us see the some important point. Now first I have written here it is provided, कहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, when, when required weld length, when required weld length is less than the available weld length, available weld length, है ना। इस केस में देखिए अवेलेबल वेल्ड, वेल्ड लेंथ क्या है, थ्रू आउट द वेब कर सकते हैं, चाहे तो आप थ्रू आउट द वेब कर सकते हैं, यहाँ से लेके आप यहाँ तक कर सकते हैं, है ना, लेकिन इतना हम नहीं करेंगे, इतना नहीं करेंगे क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं है, है ना। सो कहाँ पे यूज करेंगे, it is provided when required weld length, जो वेल्ड लेंथ रिक्वायर्ड है, जैसे ये आपने वेल्डिंग किया, ये सब क्या है, रिक्वायर्ड है, आपकी जरूरत है, इतना आपको करने की क्या है, जरूरत है, है ना। सो इट इज प्रोवाइडेड, ये वहाँ पे प्रोवाइड करेंगे when required weld length is less than the available weld length, than the available weld length. Next point, next point, the staggered intermittent fillet weld is better than the chain intermittent fillet weld due to a smooth flow of stresses. This is very very important point. A smooth flow of A smooth flow of stresses. इस टॉपिक से आपको सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा, है ना। सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछने का चांसेस बहुत कम होता है, इसलिए ज़्यादातर यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन पूछता है, उसी को मैं देख लूँगा, ये नोट में कवर हो जाएगा। Second thing, third thing, it is not use, ये कहाँ पे यूज नहीं करेंगे, when structure is subjected to severe dynamic loading, जहाँ पे सीवियर डायनेमिक लोडिंग होगा। डायनेमिक लोडिंग मतलब जैसे रेल, जैसे रेलवे लाइन से यदि ट्रेन है जो यदि क्रॉस करती है तो वहाँ पे क्या होता है, डायनेमिक लोडिंग आता है, है ना। अल्टरनेट, अल्टरनेट स्ट्रेसेस, इसके बारे में तो आपको पता है, जिसको रिवर्सल ऑफ स्ट्रेसेस भी बोलते हैं। अल्टरनेट स्ट्रेसेस मतलब कभी टेंशन होगा कभी कंप्रेशन होगा, क्योंकि कभी टेंशन या कंप्रेशन अगर होगा तो उस केस में ये सब वेल्ड है जो क्या है आपको ब्रेक होकर बाहर आने का डर रहता है, बाहर आ-, आने का एक डर बना हुआ रहता है। इसलिए जहाँ पे अल्टरनेट स्ट्रेस लगेगा या फिर रिवर्सल ऑफ स्ट्रेस लगेगा उस केस में आप क्या करेंगे, intermittent fillet weld को अवॉइड करेंगे। Intermittent fillet weld, fillet weld को क्या करेंगे आप, अवॉइड करेंगे, उस केस में आप इसको नहीं करेंगे, है कि नहीं। Now move to the next point. Next point which is very important from the objective point of view, maximum pitch of the compression member. Now अब पिच क्या होता है जो देखिए ध्यान से, मैं दूसरे कलर से दिखाता हूँ। सबसे पहली बात कि पिच होता क्या है, है ना। तो ये जो डिस्टेंस देख रहे हैं यहाँ से लेके इसका टेल से लेके इसका हेड से लेके इसका टेल तक, इसका हेड से लेके इसका टेल तक, है ना, इसका हेड से लेके इसका टेल तक, इसी को क्या बोलते हैं, पिच बोलते हैं। इस वर्ड से आप लोग पहले से अवगत हैं, इसको क्या बोलते हैं, पिच बोलते हैं, पिच बोलते हैं इस डिस्टेंस को, है ना। उस तरह से यहाँ भी हो जाएगा पिच, ये भी क्या है, पिच है, ये भी आपका क्या है, पिच है। इस केस में पिच कहाँ से डिफाइन करेंगे, ए रहा, ए पिच हुआ, ए पिच हुआ, ये सब क्या है, पिच है, पिच है, है ना, ये सब क्या है, पिच है, है ना। इस वर्ड से आप लोग पहले से मतलब अवेयर हैं। सो कहता है maximum pitch for compression member, अगर आपने जो स्ट्रक्चर में बिल्डिंग किया है वो subjected to compression, compression load है, है ना। So maximum pitch for compression member, अगर आपने उसको कंप्रेशन लोडिंग लेने के लिए आपने बिल्ड किया है, है ना, तो इस केस में क्या होगा, पिच का जो वैल्यू होगा वो मिनिमम ऑफ 12 टी एंड 200 एम एम होगा। दोनों में जो मिनिमम होगा वो वाला अडॉप्ट करेंगे, मिनिमम ऑफ 12 टी एंड 200 एम एम, है ना, पिच ऑफ द वेल्ड। इसीलिए यहाँ पे मैंने लिखा था पिच ऑफ द वेल्ड के नाम से भी इसको जाना जाता है। Now next point, next point is यदि टेंशन मेंबर होगा तो क्या होगा, मिनिमम ऑफ 60 टी एंड 200 एम एम, 60 टी और 200 एम एम, ये दोनों में जो मिनिमम होगा वो होगा टेंशन के लिए, और कंप्रेशन के लिए क्या होगा, 12 टी और 200 में दोनों में जो मिनिमम होगा वो होगा कंप्रेशन के लिए। तो ये तो था आपका basic information about the intermittent fillet weld और डिसकंटिन्यूअस वेल्ड और pitch of the weld. Now move to the next one which is very important, from competition point of view as well of as well as semester point of view. So design of plug weld and slot, slot weld. Next point of discussion is, next point of discussion is design of plug weld and slot weld. अब देखिए ध्यान से सुनना है, इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा कि आपका जो अवेलेबल लेंथ होगा, जो अवेलेबल लेंथ होगा वेल्डिंग के लिए वो कम होगा। ध्यान से सुनना है, अवेलेबल लेंथ ऑफ वेल्ड होगा जो कम होगा, है ना, जबकि रिक्वायर्ड लेंथ ऑफ वेल्ड होगा वो ज़्यादा होगा, रिक्वायर्ड लेंथ ऑफ वेल्ड होगा जो ज़्यादा होगा। नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, अभी देखते हैं। जैसे इस केस में देखिए आप वेल्ड कहाँ कहाँ कर सकते हैं, आप वेल्ड कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे वेल्डिंग कर सकते हैं, यहाँ पे कर सकते हैं, और उसके बाद आप यहाँ पे कर सकते हैं, यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। एक दूसरे, एक प्लेट को दूसरे प्लेट से क्या करना है, आपको जोड़ना है, क्योंकि आपको क्या फोर्स का ट्रांसफर करना है, पी फोर्स आपको क्या करना है, इसे ट्रांसफर करना है, ठीक है। सपोज कीजिए कि आपने इसको डिजाइन किया, ए वैल्यू मान लेते हैं 300 है, ए मान लेते हैं 300 है, ए भी आपका 300 है। ध्यान से सुनना है क्योंकि इस पर बहुत क्वेश्चन पूछता है, ए 300 है, ए 300 है, और ए मान लेते हैं 250 है, ए आपका कितना है 250 है, है ना। तो आप एक बात बताइए, मैक्सिमम वेल्डिंग कितना कर सकते हैं यहाँ पे, 300 प्लस 250 प्लस 300, मतलब 336 एंड 2 850 कर सकते हैं, मैक्सिमम 850 कर सकते हैं। लेकिन सपोज कीजिए कि जो आपका लोडिंग दिया हुआ है, जो आपका लोडिंग दिया हुआ है उसके कोरिस्पोंडिंग आपने weld length, effective weld length आपने कैलकुलेट किया और वो आ गया 1000 एम एम, वो आ गया कितना 1000 एम एम, काफ़ी केयरफुली सुनना है, वो आ गया 1000 एम एम, है ना, 1000 एम एम। जबकि यहाँ पे हम मैक्सिमम कितना प्रोवाइड कर सकते हैं, 850 एम एम, 850 एम एम, यानी हमें 150 एम एम और चाहिए, 150 एम एम और चाहिए, है ना। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, जो आपको लोडिंग दिया हुआ है उस लोडिंग के कोरिस्पोंडिंग आपने एल इफेक्टिव कैलकुलेट किया तो आ गया 1000 एम एम, डिजाइन किया 1000 एम एम आपको मिनिमम वेल्ड लेंथ प्रोवाइड करना ही करना है। अगर इतना आप नहीं करेंगे तो स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा, स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ, जबकि यहाँ पे आप कितना अवेलेबल लेंथ है, अवेलेबल लेंथ आपका 850 है, है ना, और आपको ज़रूरत है 1000 एम एम का। तो आप क्या करेंगे बताइए, इस केस में आप क्या करेंगे, क्योंकि अगर 850 करके आपने छोड़ दिया तो ये स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा, है ना, फेल हो जाएगा। यहीं पे आपका इंजीनियरिंग का दिमाग आता है, है ना, यहीं पे इंजीनियर लोग अपना माइंड यूज करता है, है ना। अब वो क्या यूज करते हैं देखिए, अब क्या करेंगे, क्योंकि हमें क्या करना है, 1000 एम एम प्रोवाइड करना है, 1000 एम एम प्रोवाइड करना है। तो हमने क्या किया, क्योंकि हमें एट फिफ्टी, एट फिफ्टी ही कर पा रहे थे, तो अब क्या किया, दो स्लॉट बना दिया, इस तरह से दो क्या कर दिया, एक स्लॉट बना दिया। अब इस बात, अब लोडिंग पे डिपेंड करेगा कि कितना स्लॉट की हमें ज़रूरत है। एग्जाम्पल के तौर पे हम समझ लेते हैं कि हमने दो स्लॉट प्रोवाइड किया। अब आपको वेल्ड एकोमोडेट करने के लिए स्पेस मिल गया, कहाँ कहाँ आप कर सकते हैं, अब आप यहाँ भी कर सकते हैं, है कि नहीं। अब आप यहाँ भी कर सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं और यहाँ भी कर सकते हैं, है कि नहीं, यहाँ भी कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ भी कर सकते हैं, यहाँ भी आप कर सकते हैं, ठीक है। और इधर तो आप कर ही रहे थे, यहाँ तो आप कर ही रहे थे, इधर कर ही रहे थे, है ना। अंदर भी कर सकते हैं, अंदर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ओवरऑल विथ में तो कोई चेंजिंग, चेंजिंग नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे slot काट देने से क्या हुआ, इधर स्पेस मिल गया, यहाँ पे slot काटने से इधर स्पेस मिल गया, है ना। मतलब ये पहले भी था, इतना तो पहले भी था, इतना तो पहले भी था, मतलब विथ के अलोंग कोई चेंजिंग नहीं हुआ। तो चेंजिंग कहाँ हुआ, चेंजिंग देखिए कहाँ हुआ, जहाँ चेंजिंग हुआ वहाँ मैं कलर चेंज करता हूँ तब समझ में आएगा। ये चेंजिंग हुआ, यहाँ पे आप कर सकते हैं वेल्डिंग एक्स्ट्रा, आप यहाँ पे एक्स्ट्रा वेल्डिंग कर सकते हैं दोनों प्लेट के बीच में, यहाँ पे कर सकते हैं और यहाँ पे कर सकते हैं, है कि नहीं। तो इतना है जो आपको, मतलब सपोज कीजिए अगर ये एक्स है, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, तो फोर एक्स है जो आपको एक्स्ट्रा लेंथ मिल गया, फोर एक्स है जो एक्स्ट्रा लेंथ मिल गया, है ना। तो इस केस में वन फिफ्टी एक्स्ट्रा हो रहा था, तो वन फिफ्टी है जो अगर इस slot में, इसको क्या बोलते हैं, slot बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, slot बोलते हैं, है ना। इसका नाम है slot, slot बोला जाता है, इसको slot बोला जाता है, है ना। तो अब हमारा काम हो गया, अब तो हमारा काम हो गया। वन थाउजेंड हमें एकोमोडेट करना था टोटल वेल्ड लेंथ को, आपने slot में इसको प्रोवाइड कर दिया, है ना। सो अब है जो हमारा क्या हो जाएगा, स्ट्रक्चर है जो सेफ हो जाएगा। Now see the important points regarding plug weld and slot weld. Plug weld में क्या होगा, plug weld में आपका क्या होगा, होल किया जाएगा। Plug weld और slot weld में एक बेसिक डिफरेंस ये है कि plug weld में क्या, जैसे ये आपका plug weld है, तो plug weld में क्या करते हैं, होल प्रोवाइड करते हैं, है ना, सर्कुलर होल प्रोवाइड करते हैं और पूरा होल को क्या करते हैं, आपको वेल्डिंग मटेरियल से फिल कर देते हैं, वेल्डिंग मटेरियल को फिल कर देते हैं, वेल्डिंग मटेरियल से क्या करते हैं, फिल कर देते हैं, है ना। ये आपका क्या है, होल है, टॉप जो टॉप पार्ट है उसमें क्या है, होल कर दिया और इसको पूरा वेल्डिंग मटेरियल से फिल कर देंगे। जबकि, जबकि slot weld में क्या होता है, वेल्डिंग आप पेरीफेरी के अलाउ करते हैं, यहाँ पे देखिए पेरीफेरी के अलाउ करते हैं, है ना, पेरीफेरी के अलाउ करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ये आपका क्या है, slot weld है, ये आपका slot weld है। आप वेल्डिंग कहाँ कहाँ करेंगे, यहाँ पे करेंगे, इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ करेंगे, है ना। जबकि plug weld में क्या हो रहा है, पूरा होल को ही आप वेल्डिंग मटेरियल से फिल कर दे रहे हैं, है ना, पूरा होल को ही आप क्या कर देंगे, वेल्डिंग मटेरियल से फिल कर देंगे। तो ये बेसिक डिफरेंस है। आपको इंटरव्यू में यदि पूछा जाए कि what is the difference between the plug weld and slot weld, तो आपको बोलना होगा कि सर slot weld में वेल्डिंग है जो पेरीफेरी के अलॉन्ग करते हैं, जबकि plug weld में है जो क्या करते हैं, होल में ही पूरा वेल्डिंग मटेरियल को फिल कर देते हैं, होल में ही पूरा वेल्डिंग मटेरियल को क्या करते हैं, फिल कर देते हैं। इसको पूरा है जो क्या कर देंगे, वेल्डिंग मटेरियल से फिल कर देंगे, है ना, इसको पूरा है जो फिल कर देंगे। जबकि slot weld में क्या है, पेरीफेरी के अलॉन्ग करते हैं, पेरीमीटर के अलॉन्ग, है ना, इसके चारों तरफ है जो वेल्डिंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है।
Now see the important point regarding the plug weld and slot weld. So see the first point. First point I have written here. First point I have written here. It is provided when required length of weld is more than the available length of weld. Available length of weld. ये आपका क्या था, अवेलेबल लेंथ ऑफ वेल्ड है। ये इस फिगर में अगर देखा जाए तो अवेलेबल लेंथ ऑफ वेल्ड कितना था, 850 था, जबकि रिक्वायर्ड लेंथ ऑफ वेल्ड हमें कितना है यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे 1000 एम एम है। तो रिक्वायर्ड लेंथ ऑफ वेल्ड क्या हो गया, more than available length of weld. इस केस में आपको plug weld या slot weld का प्रोविजन मतलब देना होगा, है ना। या तो आप plug weld अलॉट करेंगे या slot weld है जो आप ऑप्ट करेंगे, है ना। Now move to the next point. Next point, in this case overlap, overlap length is limited. Overlap length is limited. यहाँ पे देखिए ये जो ये क्या है, यही ओवरलैप लेंथ है ना, ये क्या है, ओवरलैप लेंथ है, ओवरलैप लेंथ है। ये क्या है आपके पास, लिमिटेड है। क्वेश्चन में भी ये वर्ड मिलेगा आपको, अभी क्वेश्चन करेंगे तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, है ना। ओ, तो ओवरलैप लेंथ क्या है आपका, लिमिटेड है, है ना, ओवरलैप लिमिटेड है। क्योंकि यदि ज़्यादा ओवरलैप कराएंगे तो आपका ये जो गसेट प्लेट है, इसको गसेट प्लेट बोलते हैं, जिसमें आपको मेन प्लेट को कनेक्ट करना होता है, इसको बोलते हैं गसेट प्लेट। अगर ज़्यादा ओवरलैप लेंथ आप बढ़ाएंगे तो गसेट प्लेट का साइज बढ़ जाएगा, गसेट प्लेट का साइज बढ़ जाएगा, मतलब इनडायरेक्टली आप क्या करेंगे, ज़्यादा मटेरियल इसमें प्रोवाइड करने लगेंगे, तो इकोनॉमिकली क्या हो जाएगा, वो ठीक नहीं रहेगा, ज़्यादा उसमें क्या होगा, मनी का इन्वेस्टमेंट होगा, है ना। क्योंकि साइज ऑफ यदि प्लेट बढ़ाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा आपको इकोनॉमी लगेगा, है ना। So in this case overlap length is limited. Overlap length क्या होगा, लिमिटेड होगा। Now move to the next one, move to the next one. कहता है कि slot should be provided symmetrically about x axis, about x axis to make moment free connection. This is very very important point. To make moment free connection, that is line of action. अब एक्सप्लेनेशन देने जा रहा हूँ कि कैसे मोमेंट फ्री होगा। That is line of action of forces must passes through the CG of the weld group, CG of the weld group. So CG of the weld group यही है, CG of the weld group क्या है, ये है, है ना। तो slot इस तरह से प्रोवाइड करना है, जैसे यहाँ पे देखिए मैं फिगर से दिखाने की कोशिश करता हूँ। जैसे सपोज कीजिए ये आपका लोडिंग था, इसी के अलॉन्ग आप क्या लगा रहे हैं, लोड लगा रहे हैं, तो ये क्या हो गया, लाइन ऑफ एक्शन हो गया, line of action of forces हो गया। दूसरी बात, आपने जो वेल्डिंग प्रोवाइड किया है, ये जो आपने वेल्ड प्रोवाइड किया है, ये जो आपने वेल्ड प्रोवाइड किया है, यहाँ पे या फिर यहाँ पे, इसका सीजी भी क्या होगा, सेंटर से ही पास करेगा, क्योंकि एक्स एक्सिस के अबाउट क्या हो गया, सिमेट्रिकल हो गया ना, एक्स एक्सिस के अबाउट क्या हो गया, सिमेट्रिकल हो गया, है ना। यहाँ पे यदि मिरर हम रखेंगे तो एग्जैक्टली क्या हो जाएगा, इसका सिमिलर पिक्चर है जो नीचे बन जाएगा, है ना। तो वही बोल रहा है कि slot should be provided symmetrically about the X axis to make moment free connection, है ना, मोमेंट फ्री कनेक्शन। अगर ऐसा सिमेट्रिकल नहीं होता तो क्या होता, बेल्ड लेंथ के कारण क्या हो जाता, मोमेंट आ जाता, बेल्ड लेंथ के कारण क्या हो जाता, मोमेंट आ जाता, है ना। कैसे समझेंगे, सपोज कीजिए एक एग्जांपल के तौर पे मैं बता रहा हूँ, एक प्लेट ए है, दूसरा प्लेट ए है, ठीक है। आपने वेल्डिंग प्रोवाइड किया, इसमें कुछ इतना किया, है ना, और उसके बाद यहाँ पे किया और इसमें पूरा कर दिया, इसमें पूरा कर दिया। अब देखिए ये क्या मोमेंट फ्री होगा, ये मोमेंट फ्री नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इधर लेंथ कुछ अलग है, इधर लेंथ कुछ अलग है, है ना, इधर लेंथ कुछ अलग है, है ना, इधर लेंथ कुछ अलग है। इधर मान लेते हैं पचास है और इधर मान लेते हैं सौ है, तो ये मोमेंट फ्री कनेक्शन नहीं होगा। ये अलग एक्सप्लेनेशन है, इसको मैं डिटेल में नेक्स्ट क्लास में डील करूंगा, है ना, उसको एसेंट्रिक कनेक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो अब देखिए अब क्या होगा, अब आपको इसको मैं रेज कर देता हूँ, ये बात की बात है, सिर्फ समझाने के लिए मैं बनाया था, है ना, इसको मैं समझाने के लिए बनाया था। नाउ इस केस में आप देखिए नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि total strength of weld is sum of longitudinal side fillet weld, side longitudinal fillet weld बोले या साइड फिलेट वेल्ड बोले, दोनों क्या है, सेम है। अब ये लॉन्गिट्यूडनल fillet weld किसको बोल रहे हैं, fillet weld को दो टाइप होता है, एक होता है लॉन्गिट्यूडनल जिसको साइड fillet weld भी बोलते हैं। ये वाला जो वेल्ड आपने प्रोवाइड किया है ये आपका लॉन्गिट्यूडनल है क्योंकि लेंथ के लॉन्ग है, इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल fillet weld. लॉन्गिट्यूडनल बोले या साइड बोले, बोथ आर सेम, साइड है ना, लॉन्गिट्यूडनल fillet weld और side fillet weld, side fillet weld. और ए जो आपने प्रोवाइड किया है, ए जो आपने प्रोवाइड किया है, ए यहाँ पे, इसको बोलते हैं ट्रांसवर्स, क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स या लेटरल, ट्रांसवर्स भी बोलते हैं या इसको लेटरल भी बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, लेटरल भी बोलते हैं, इसको आप लेटरल भी बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, लेटरल भी बोलते हैं। चलिए इसको लेटरल भी बोलते हैं, L A T E R L, lateral fillet weld, है ना। अब देखिए इसको मैं रफ करके थोड़ा इधर लिख देता हूँ।
यस, अब देखिए ये ट्रांसवर्स fillet weld हो गया। दूसरी बात कि slot weld और plug fillet weld, slot weld और plug fillet weld if any, अगर कोई है तो, अगर कोई है तो, अगर आपने प्रोवाइड किया है plug weld या slot weld तब तो total strength of weld is, total strength of weld किसके किसके बराबर होगा, लॉन्गिट्यूडनल fillet weld के बराबर होगा, दूसरी बात ट्रांसवर्स fillet weld के बराबर होगा। और अगर आपने slot प्रोवाइड किया है तो slot का भी क्या करना पड़ेगा, स्ट्रेंथ आपको लेना पड़ेगा, है ना। अभी numerical करेंगे तो ज़्यादा क्लियर होगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि विड्थ ऑफ द slot और डायमीटर ऑफ द प्लग, इसको बोलते हैं विड्थ ऑफ द slot, इसको क्या बोलते हैं, विड्थ ऑफ द slot, इसको स्मॉल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, इसको, इसको स्मॉल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। सो विड्थ ऑफ द जो slot होगा वो उसका जो वैल्यू होता है वो होता है maximum of, maximum of three T और twenty five M M, three T और ट्वेंटी फाइव एम एम, है ना। ये दोनों में जो मैक्सिमम होगा वो क्या होगा, विड्थ ऑफ द slot होगा। ऑब्जेक्टिव के लिए याद रखना है, मैक्सिमम जो आपका विड्थ ऑफ द slot होगा, जो विड्थ ऑफ द slot होगा वो क्या होगा, मैक्सिमम ऑफ थ्री टी और twenty five M M, whichever is maximum, दोनों में जो मैक्सिमम होगा वो होगा। Now move to the next one. Next point कहता है कि clear distance between the slot और hole should be greater than और equal to two T and twenty five M. इसका मतलब क्या है, ये देखिए, इसका मतलब क्या है मैं बता रहा हूँ। ये जो क्लियर डिस्टेंस दिख रहा है आपको, ए वाला दो slot के बीच का, ये क्या है, क्लियर डिस्टेंस है, यही है क्लियर डिस्टेंस। तो ये जो डिस्टेंस होगा, ये जो डिस्टेंस होगा क्या होगा, greater than equal to two T और ट्वेंटी फाइव एम एम, मतलब दोनों से क्या होगा, बड़ा होगा, दोनों से क्या होगा, बड़ा होगा, है ना, या तो बराबर होगा या उससे बड़ा होगा, ठीक है। तो ये हो गया clear distance between two slot, two slot के बीच का क्या हो गया, क्लियर डिस्टेंस हो गया। तो ये सब आपको ऑब्जेक्टिव के लिए याद रखना है। दूसरी बात कि अभी जब हम डिजाइन का क्वेश्चन करेंगे वहाँ पे इसका एप्लीकेशन करेंगे, अभी यूज करेंगे। तो फिर से मैं रिपीट करता हूँ, जो विड्थ ऑफ द slot जो डब्ल्यू होगा वो क्या होगा, मैक्सिमम ऑफ थ्री टी और ट्वेंटी फाइव एम। टी क्या है, टी है थिकनेस जिसमें आप slot बना रहे हैं उस प्लेट का थिकनेस है। जैसे इसमें इस प्लेट का थिकनेस क्या होगा, टी होगा, मतलब जिस प्लेट में आप slot बना रहे हैं उसी प्लेट का क्या है, थिकनेस है, उसी प्लेट का क्या होगा, थिकनेस होगा, है ना। सो विड्थ ऑफ द जो slot होगा मैक्सिमम ऑफ थ्री टी और ट्वेंटी फाइव एम एम, ये दोनों में जो मैक्सिमम होगा वो होगा। और जो clear distance between the slot होगा, clear distance between the slot जो होगा, clear distance between the slot होगा वो क्या होगा, टू टी और ट्वेंटी फाइव एम एम, दोनों से क्या होगा, बड़ा होगा, दोनों से क्या होगा, बड़ा होगा, है ना। विड्थ ऑफ slot बोले या, या डायमीटर ऑफ प्लग बोले, अगर आपने plug weld प्रोवाइड किया तो इस केस में क्या होगा, डाया होगा। जैसे यहाँ पे देखिए क्या होगा, डाया होगा, है ना। तो डी बोले और डब्लू बोले, है ना, तो डी बोले या डब्लू लिखें, दोनों क्या है, सेम है, है ना। अगर आपने slot, अगर आपने प्लग प्रोवाइड किया है तो उस केस में डायमीटर ले लेंगे, अगर आपने slot प्रोवाइड किया है तो उस केस में बीथ ऑफ slot ले लेंगे, है ना। Now move to the next one, move to the next one. अब देखिए ये तो था डिस्कशन पॉइंट का, है ना, एनालिसिस था। अब है जो क्वेश्चन सोल्व करेंगे, अब यहाँ पे क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन को केयरफुली सुन पढ़ना है आपको। देखिए जो सेम क्वेश्चन है आपका सेमेस्टर से लेके कंपटीशन तक में पूछता है, वहाँ पे मास का डिस्ट्रीब्यूशन है जो चेंज हो जाएगा, मास का डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो जाएगा। क्योंकि सेम क्वेश्चन यदि एस एस सी जे ई में पूछता है तो 15 टू 20 मार्क्स का पूछेगा मेंस में, है ना। इंजीनियरिंग सर्विस में पूछता है तो वहाँ भी आपका 50 टू 20 मार्क्स में पूछेगा, लेकिन यही क्वेश्चन सेमेस्टर में पूछता है तो आपका 6 टू 8 मार्क्स में पूछेगा, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम 10 मार्क्स में पूछेगा, है ना। तो क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है। ये क्वेश्चन है जो एस बी टी 2019 का है, 6 मार्क्स का, 2019 का है, है ना। तो इसको ध्यान से पढ़िए। सबसे पहले कहता है design a fillet weld connection for a tension member, for a tension member consisting of an I S M C, I S M C Indian standard medium channel beam, है ना, मीडियम चैनल सेक्शन, है ना। I S M C Indian standard medium channel, ये क्या है, चैनल है, ये क्या है, चैनल है। 250, 250 क्या होता था, ओवरऑल डेप्थ होता था, याद है, ओवरऑल डेप्थ होता था। At the rate of 290.2 newton per metre, ये क्या है, 1 मीटर का यूनिट वेट है। 1 मीटर यदि आप चैनल खरीदेंगे, है ना, I S M C 250, तो उसका वेट कितना होगा, दो सौ अंठानवे पॉइंट टू newton per metre. To develop, develop the full strength of the member. Now this point is very very important, full strength of the member, full strength of the member. देखिए इस केस में इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी हम लोग कर चुके हैं। यहाँ पे आपको लोडिंग का वैल्यू नहीं दिया है ना, कितना लोड आपको ट्रांसफर करना वो आपको नहीं दिया है। क्या दिया है, ये आपने दिया है, ए, ए, इसमें क्वेश्चन में लिखा है कि हमें कितना लोड ट्रांसफर करना है, जितना ग्रॉस मेंबर लोड ले सकता है, है ना। To develop full strength of the member, जितना ग्रॉस मेंबर है जो लोड ले सकता है उतना ही लोड हमें इस कनेक्शन से ट्रांसफर कराना है, है ना। चलिए, so the overlap length is limited to 300 M M, है ना। ओवरलैप लेंथ क्या है, लिमिटेड है। ओवरलेंथ, ओवरलैप लेंथ क्या है, लिमिटेड है। टेक सिग्मा एटी दिया हुआ है 150। ये सिग्मा एटी क्यों दिया बताइए, क्योंकि हम जब यहाँ पे निकालेंगे कि full strength of the member निकालेंगे तो वहाँ पे क्या करेंगे, gross area into sigma AT करेंगे, है ना, इसीलिए सिग्मा एटी का वैल्यू दिया। टाउ वी एफ, है ना, वेल्ड स्ट्रेंथ का वैल्यू दे दिया आपका 108 न्यूटन पर M M square. I S M C 250 का आपका प्रॉपर्टी दिया हुआ है, cross sectional area, cross sectional area दिया हुआ है 3867 M M square and T W thickness of web, T W क्या होता था, thickness of web, thickness of web, है ना। कुछ इस तरह से चैनल सेक्शन होता था, कुछ याद है, बहुत पहले पढ़े थे, इस तरह से चैनल सेक्शन होता था। इस यही क्या है, टी डब्ल्यू है। टी डब्ल्यू कितना दिया है, seven point one M M. तो ये तो साइड व्यू हो गया ना, ये तो साइड व्यू हो गया है ना। अगर इसका मतलब ये फ्रंट व्यू हो गया, अगर साइड व्यू देखेंगे तो कुछ ऐसा होगा, इस तरह से कुछ होगा, इस तरह से कुछ होगा, है ना, इस तरह से कुछ होगा। आपको क्या करना है, इसका कनेक्शन करवाना है, इसका कनेक्शन करना है, है ना। तो सबसे पहली बात कि कितना लोड के लिए, कितना लोड के लिए हम इसको डिजाइन करेंगे। तो इसमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, फिर से एक बार पढ़िए, design a welded connection for a tension member consisting of an I S M C two fifty, ये तो प्रॉपर्टी हो गया, टू डेवलप फुल स्ट्रेंथ, सबसे मेन पॉइंट यही है, to develop a full strength of the member, of the member. इसका मतलब सबसे पहली बात स्ट्रेंथ ऑफ द मेंबर निकालना पड़ेगा, स्ट्रेंथ ऑफ द मेंबर निकालना पड़ेगा, है ना। तो स्ट्रेंथ ऑफ द मेंबर सबसे पहले निकालते हैं, स्ट्रेंथ ऑफ द मेंबर है जो सबसे पहले निकालते हैं। तो load carrying capacity of channel, सबसे पहले क्या करेंगे, load carrying capacity, load carrying capacity, capacity of channel, of channel, है ना। तो इस केस में क्या होगा, आप ग्रॉस एरिया लेंगे, क्या लेंगे, ग्रॉस एरिया लेंगे ना, आप ग्रॉस एरिया लेंगे, ठीक है, आप क्या लेंगे, ग्रॉस एरिया लेंगे। सपोज कीजिए कि आपका गसेट प्लेट है, इसी में आपको चैनल सेक्शन का वेल्डिंग करना है। चैनल सेक्शन मैं बना रहा हूँ यहाँ पे, ये आपका चैनल सेक्शन है, ये क्या है, चैनल सेक्शन है, चैनल सेक्शन है, ये चैनल सेक्शन है, ठीक है। तो ये कितना लोड मैक्सिमम ट्रांसफर कर सकता है बताइए। ग्रॉस एरिया के यहाँ ये क्या है, ग्रॉस, यहाँ पे कोई सेक्शन ले लीजिए, कोई सेक्शन ले लीजिए, है ना, वन वन ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितना फोर्स ट्रांसफर हो सकता है बताइए, यहाँ पे कितना फोर्स ट्रांसफर कर सकता है, है ना। बहुत सिंपल है, ये है, इसका थिकनेस कितना है, थिकनेस आपका दिया हुआ है सेवन पॉइंट वन, है ना। So load carrying capacity of the channel section यदि निकालना चाहें, चैनल सेक्शन इसको मैं P बोल रहा हूँ, तो P का वैल्यू क्या होगा बताइए, gross area into sigma A T into sigma A T. Gross area, area का वैल्यू देखिए दिया हुआ है, एरिया का वैल्यू आपका दिया हुआ है three eight six seven, three eight six seven, six seven into sigma A T कितना है वन फिफ्टी, वन फिफ्टी। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है five eight double zero five zero, five eight double zero five zero newton, newton. यानी हमें जो वेल्ड लेंथ प्रोवाइड हम लोग करेंगे वो इसी लोड को ट्रांसफ़र करने के लिए करेंगे, इसी लोड को full strength of the member का के द्वारा जो आपका लोड ट्रांसफ़र हो रहा है उसी को हमें क्या करना है, यहाँ पे वेल्डिंग करना है, उसी को ट्रांसफ़र करने के लिए हमको वेल्डिंग करना है, है ना। अब आगे बढ़िए, तो हम क्या करेंगे बताइए, हम लोग क्या करेंगे कि अपने तरफ से वेल्ड लेंथ है जो प्रोवाइड करेंगे, मतलब वेल्ड स्ट्रेंथ निकालेंगे, अपने तरीका से वेल्ड स्ट्रेंथ निकालेंगे और उसको इस इक्वेशन से क्या करेंगे, इक्वेट कर देंगे, उस, इस इक्वेशन से इक्वेट कर देंगे तो हमें क्या निकल जाएगा, कितना लेंथ ऑफ वेल्ड हम प्रोवाइड कर सकते हैं उसका वैल्यू निकल जाएगा, है ना। देखिए कैसे, देखिए कैसे। Now move to the next one. अब देखिए चूंकि यहाँ पे जो थिकनेस है टी का वैल्यू क्या है बताइए, लेस देन टेन एम एम है, लेस देन टेन एम एम है, है ना। कितना है ऐसे सेवन पॉइंट वन एम एम है, जो कि टेन एम एम से क्या है छोटा है। तो मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड क्या हो सकता है बताइए, जितना हम लोग पढ़े हैं सारा का यूज हो जाएगा इस क्वेश्चन में, अभी तक जो भी पढ़े हैं सब कंसेप्ट इसमें यूज हो जाएगा। तो एक टेबल मैंने लिखाया था जिसमें आपको बताया था कि अगर जीरो से टेन हो तो थ्री एम एम लेते हैं, टेन से ट्वेंटी हो तो सिक्स एम फाइव एम एम लेते हैं, और ट्वेंटी से आपका थर्टी टू हो तो एट एम एम लेते हैं, है ना। तो ऐसा हमने एक टेबल बनाया था। तो चूंकि ये क्या है टेन एम एम से कम है तो minimum size of the weld क्या हो जाएगा, टेन एम एम से कम है, यहाँ पे टेन एम एम से कम है ना, थिकनेस कितना है सेवन पॉइंट वन है, तो टेन एम एम से कम है, इसीलिए जो मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड होगा, जो मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड होगा वो कितना होगा बताइए, थ्री एम एम लेंगे, थ्री एम एम लेंगे, है ना। टेबल में जाके देखिए, अगर जीरो से टेन रहता है तो थ्री लेते हैं। दूसरी बात, दूसरी बात कि मैक्सिमम साइज ऑफ वेल्ड क्या हो सकता है, also, also Maximum size of weld कितना होता है बताइए, कुछ याद है? T minus one point five M M, चूँकि ये स्क्वायर सेक्शन है, कुछ नहीं है तो क्या है, स्क्वायर सेक्शन है, तो क्या होता था T minus one point five M M, यही लिखाया था। तो टी कितना है बताइए, seven point one minus one point five minus one point five, तो ये आ रहा है फाइव पॉइंट सिक्स एम एम। अब देखिए इसका क्या सिग्निफिकेंस है। मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड आप प्रोवाइड कर सकते हैं three M M, maximum size of weld provide कर सकते हैं फाइव पॉइंट सिक्स एम एम, है ना, फाइव पॉइंट सिक्स एम एम। तो हम क्या करते हैं डिजाइनिंग के लिए ये दोनों के बीच का वैल्यू है जो ले लेते हैं, है ना। So let us provide, let us provide five point six M M maximum हो सकता है, है ना, थोड़ा बचा लेते हैं, फाइव एम एम प्रोवाइड कर देते हैं, है ना। अब मिनिमम कितना है, तीन एम एम, मतलब तीन एम एम से कम तो कर ही नहीं सकते और फाइव वन, फाइव पॉइंट सिक्स से ज़्यादा भी नहीं कर सकते, है ना। So let us provide, so let us provide, पूरा डिटेल में इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। So let us provide, let us provide size of weld, size of weld जिसको आप एस लिखते हैं, क्या लिखते थे, एस लिखते थे ना, S is equal to five M M, S is equal to ये एस है, S is equal to five M M, है ना। तो साइज ऑफ वेल्ड आ गया। जब साइज ऑफ वेल्ड आ गया तो अब स्ट्रेंथ ऑफ वेल्ड निकालें। Now, now strength of weld, strength of weld अगर हम निकालें, इसको लिखते थे पी डब्ल्यू से, क्या होगा बताइए, area into, into tau V F, है ना, area into tau V F, area of weld into tau V F, area of weld into tau V F. तो एरिया ऑफ वेल्ड को क्या लिख सकते हैं बताइए, L effective into throat thickness into throat thickness into tau V F, है कि नहीं, इंटू टाउ वी एफ। अब बताइए एल इफेक्टिव को एल इफेक्टिव छोड़ देते हैं क्योंकि यही तो, ये हमको निकालना पड़ेगा। टी टी क्या होता था, के इंटू एस होता था, टी टी क्या होता था, के इंटू एस होता था इंटू टाउ वी एफ।
is equal to L effective into K. K का वैल्यू क्या लेंगे बताइए, कुछ नहीं बोला है तो मैं बोला था कि 90 डिग्री लेते हैं, फ्यूजन एंगल कितना लेते हैं, 90 डिग्री लेते हैं, और के का वैल्यू 0.7 होता है, तो 0.7 ले लेते हैं, इंटू एस का वैल्यू कितना 5 इंटू टाउ वी एफ कितना 108, है ना। इसको आप ए, ए किसमें आएगा, न्यूटन में आएगा, ए न्यूटन में आएगा, इसको इक्वेशन 2 मान लीजिए। अब क्या करें, जो वेल्ड है वो इतना फोर्स ट्रांसफर कर सकता है और हमें ट्रांसफर कितना कराना है, इतना कराना है, यानी दोनों क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, दोनों क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो अब क्या करेंगे, दोनों को इक्वेट करेंगे, दोनों को इक्वेट करेंगे, आपको पता है। Now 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 equate equate equation 2 and 1। तो इक्वेशन 2 कितना आया बताइए, इक्वेशन 2 आपका आया है, इक्वेशन 2 आया है L effective into 0.7 into S five into 108 megapascal, ये न्यूटन में था, इज इक्वल टू इक्वेशन 1 कितना था, इक्वेशन 1 था five eight double zero five zero, है ना, ये क्या था न्यूटन में, न्यूटन में। तो यहाँ से आप एल इफेक्टिव का वैल्यू निकाल सकते हैं, एल इफेक्टिव का वैल्यू निकाल सकते हैं, है ना। एल इफेक्टिव का वैल्यू निकालने के बाद यहाँ से आ रहा है, कुछ नहीं करना, इसको डिवाइड कर देना है। लीजिए मैं कर देता हूँ, five eight double zero five zero newton, है ना, डिवाइडेड बटा zero point seven into five into one zero eight. ये आ रहा है आपको सोल्व करने के बाद, after solving you are getting one five three four three four one five three four point point five two M M approximately इसका ले लेते हैं पंद्रह सौ पैंतीस, पंद्रह सौ पैंतीस एम एम, पंद्रह सौ पैंतीस एम एम, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए हमें यानी टोटल लेंथ ए क्या हो गया, रिक्वायर्ड वेल्ड लेंथ हो गया, मतलब इतना हमें क्या करना है, इतना हमें जरूरत है, इतना हमें ए क्या हो गया, रिक्वायर्ड वेल्ड लेंथ हो गया ना, इतना हमें जरूरत है, रिक्वायर्ड वेल्ड लेंथ, weld length कितना बराबर हो गया, पंद्रह सौ पैंतीस एम एम, पंद्रह सौ पैंतीस एम एम। अति उत्तम। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। But, but, but available weld length कितना है बताइए, अवेलेबल कितना है, अवेलेबल वेल्ड लेंथ है ना, available weld length, available weld length देखिए अवेलेबल वेल्ड लेंथ कैसे पता चलेगा, देखिए कैसे पता चलेगा, ध्यान से देखिए। ये आपका एक मेंबर था यहाँ पे जिसको गसेट प्लेट बोले थे, है ना, ठीक है। आपका चैनल सेक्शन ए रहा, चैनल सेक्शन ए रहा, ये क्या है, चैनल सेक्शन है, है ना। तो इसमें कहाँ कहाँ वेल्डिंग कर सकते हैं, यही है I S M C, I S M C two fifty है, है ना। तो यहाँ पे आप वेल्डिंग कहाँ कहाँ कर सकते हैं बताइए। टू फिफ्टी है, इसका मतलब क्या हुआ बताइए, टू फिफ्टी है इसका मतलब, इसमें एक वर्ड बोला था क्वेश्चन में, क्या वर्ड बोला था देखिए, ओवरलैप लेंथ इज थ्री हंड्रेड है ना, तीन सौ से ज़्यादा ओवरलैप नहीं करा सकते हैं, मतलब ए जो वैल्यू है तो फिक्स हो गया, ए वैल्यू आपका फिक्स हो गया कितना, तीन सौ, ए भी कितना हो गया तीन सौ, आइए तो क्या हो गया, depth of, depth of channel section कितना है, टू फिफ्टी है, टू फिफ्टी है, है ना। अब बताइए, अब आप बता देंगे आराम से। तो कितना वेल्ड अवेलेबल लेंथ कितना है, three hundred plus two fifty plus three hundred, इतना ही अवेलेबल है ना, इतना ही अवेलेबल है। सो ठीक है, अवेलेबल लेंथ ऑफ वेल्ड कितना हो जाएगा, अवेलेबल लेंथ ऑफ वेल्ड जो हो जाएगा आपका, अवेलेबल लेंथ ऑफ वेल्ड जो हो जाएगा कैसे निकालेंगे बताइए, two into, two into overlap length, overlap नहीं, two into overlap length, two, चूंकि थ्री हंड्रेड इधर भी है, थ्री हंड्रेड भी इधर भी है, यही ओवरलैप लेंथ है, plus, plus depth of section, plus depth of section, ये जो डेप्थ है टू फिफ्टी, है कि नहीं? तो सबका वैल्यू पुट कर दीजिए। Two into overlap length limited है कितना, three hundred, three hundred plus, plus depth कितना है टू फिफ्टी, टोटल कितना हो जाएगा एट फिफ्टी, टोटल कितना हो गया eight fifty M M, eight fifty M M. अब देखिए तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं, रिक्वायर्ड वेल्ड, वेल्ड लेंथ, ये जो रिक्वायर्ड वेल्ड लेंथ है, ये जो रिक्वायर्ड वेल्ड लेंथ है, एक ही क्वेश्चन करेंगे लेकिन अच्छे से समझेंगे, है ना। रिक्वायर्ड वेल्ड लेंथ है जो ज़्यादा है किससे, अवेलेबल वेल्ड लेंथ से। इसका मतलब we have to opt the slot, slot weld, है ना। हमें क्या करना होगा, slot प्रोवाइड करना होगा। हमें क्या करना होगा, slot प्रोवाइड करना होगा, ठीक है। और जब slot प्रोवाइड करना होगा, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब क्या हुआ देखिए, इसका मतलब यहाँ पे देखिए अब क्या हो गया एट फिफ्टी में। So remaining length of weld कितना हो गया बताइए, आप इतना प्रोवाइड कर सकते हैं, इतना तो अवेलेबल है, इतना मतलब आपका क्या है, अवेलेबल है, है ना। So remaining, remaining length of weld, remaining length of weld कितना हो गया बताइए, टोटल पंद्रह सौ पैंतीस था, आप आठ सौ पचास इसमें क्या किए, प्रोवाइड कर दिए, तो टोटल कितना बचा बताइए, टोटल बच गया आपका six eighty five, six eighty five M M. यानी इस सिक्स एट्टी फाइव को प्रोवाइड करने के लिए हमें slot का क्रिएशन करना पड़ेगा, slot क्रिएट करना पड़ेगा, है ना। सो ये जो सिक्स एटी फाइव एम एम जो बच गया वेल्ड लेंथ, उसको क्या करना पड़ेगा, this length of weld is to be adjusted in the slot, है ना। इसको कहाँ एडजस्ट करना होगा, तो लिख देता हूँ, this length of weld, length of weld कहाँ एडजस्ट करेंगे, is to be adjusted. Language लिखने का एक ही रीजन है कि आप जब रिवाइज करें कॉपी को तो आप इजीली समझ सकें। एडजस्टेड कहाँ एडजस्ट करेंगे, adjusted in the slot, in the slot. Clear है। इसका मतलब हुआ कि हमें slot का क्रिएशन करना होगा, slot का क्रिएशन करना होगा, ठीक है। तो अब slot का क्रिएट कीजिए, slot अब क्रिएट कीजिए, है ना। अब देखिए मैं अच्छे से फिगर फिर से बना रहा हूँ। नाउ अब इस नेक्स्ट पेज में आ जाइए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पे अब आ जाइए, हमें slot प्रोवाइड करना है ना, हमें क्या करना है, slot प्रोवाइड करना है। तो देखिए ये आपका गसेट प्लेट हो गया, ये गसेट प्लेट हो गया, ठीक है। इसी में आप I S M C weld कर रहे हैं, इसी में आप क्या करेंगे, I S M C का वेल्डिंग करेंगे, है ना। तो I S M C आप इसी में वेल्ड करेंगे। ये क्या है, I S M C है, ये I S M C. देखिए आपने slot प्रोवाइड कर दिया, आपने slot प्रोवाइड कर दिया। विड्थ ऑफ द slot ये क्या है आपका, ध्यान से समझना है चीज़ों को। ये आपका है I S M C 250 है ना, 250, ये I S M C 250। तो आपने यहाँ पर तो वेल्ड ऑलरेडी कर चुके हैं, ये आपने 300 कर दिया, इधर भी आपने 300 कर दिया, 300 ये सब कर चुके हैं ना, 300 कर दिया। अब कहाँ कहाँ प्रोवाइड होगा देखिए ध्यान से, यहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, है ना, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, है ना। ये तो पहले जैसा ही हो गया, पहले जैसा ही हुआ, अभी भी कोई चेंजिंग नहीं हुआ, अभी भी कोई चेंजिंग नहीं हुआ, नहीं। अरे क्या चेंजिंग हो गया, यहाँ से काट के आपने यहाँ कर दिया, यहाँ जो वेल्डिंग कर रहे थे इसको यहाँ कर दिया, अभी भी कोई चेंजिंग नहीं हुआ, है ना। देखिए इ-, इसको क्या बोले थे, इसको बोले थे विड्थ ऑफ slot. ये सब हमें निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि हम डिजाइनिंग कर रहे हैं। विड्थ ऑफ द slot, ये विड्थ ऑफ द slot, ये हो गया क्लियर डिस्टेंस, ये क्या हो गया क्लियर डिस्टेंस ऑफ slot, ये वाला इसको बोले थे क्लियर डिस्टेंस ऑफ slot. ये सब का वैल्यू अभी निकालना है, क्लियर डिस्टेंस ऑफ slot, है ना, ठीक है। slot में आप वेल्डिंग ये कर रहे हैं, ये आप slot में वेल्डिंग कर रहे हैं, इसका वैल्यू क्या होगा हमें नहीं पता, अभी हम निकालने वाले हैं। इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। मान लेते हैं, मान लेते हैं कि ये वैल्यू आपका क्या है, एक्स है, तो ये भी एक्स होगा, इधर भी एक्स होगा, और यहाँ भी क्या होगा, एक्स होगा, है ना। लेंथ ऑफ slot क्या हो गया, एक्स एक्स एक्स, है ना, length of slot X X X. अब देखिए, अब देखिए सबसे पहले कि बीथ ऑफ slot निकाल लीजिए, डब्लू, बीथ ऑफ slot, है ना, width of slot, width of slot, width of slot जो डब्लू होता है वो क्या होता है बताइए, आज ये तो पढ़े हैं, maximum of, maximum of three T और twenty five M M, twenty five M M. So W क्या हो जाएगा बताइए, मैक्सिमम ऑफ थ्री टी मतलब three into seven point one, T का वैल्यू तो सेवन पॉइंट वन है, और इधर ट्वेंटी फाइव एम एम है ना, is equal to maximum of, ये तो हो गया कितना, इसको जब आप करेंगे तो ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी वन पॉइंट थ्री, ऊपर वाला सोल्व करेंगे तो ट्वेंटी वन पॉइंट थ्री आएगा, और नीचे कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा। तो दोनों में मैक्सिमम क्या हो गया बताइए, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव, बहुत अच्छा। यानी ये वैल्यू कितना हो गया बताइए, ट्वेंटी फाइव में, विड्थ ऑफ slot कितना हो गया, twenty five M. Second thing, second thing, second thing, आपको जो क्लियर डिस्टेंस बिटवीन slot है ए, क्लियर डिस्टेंस बिटवीन जो slot है ए, है ना, क्लियर डिस्टेंस बिटवीन slot जो है वो क्या होगा बताइए, clear distance between slot, clear distance between slot क्या होना चाहिए बताइए। ये बोलता है कि टू टी से भी बड़ा होना चाहिए और मतलब greater than equal to two T और ट्वेंटी फाइव एम एम और ट्वेंटी फाइव एम एम, है ना। तो हम क्या करते हैं, टू टी करेंगे तो कितना हो जाएगा बताइए, greater than equal to two into seven point one और twenty five M M, twenty five M M, है ना। तो आप चाहें तो ट्वेंटी फाइव एम एम मिनिमम आप प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन इससे बड़ा ज़्यादा ही प्रोवाइड कर देते हैं, है ना। दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना प्रोवाइड कर देते हैं, let us provide, let us provide जो क्लियर डिस्टेंस है, let us provide clear distance, डिस्टेंस क्या पूरा लिख देता हूँ, बिटवीन slot कितना 50 एम डाल देते हैं, कितना 50 एम है ना, 50 एम, ठीक है। Now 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 let now आप सुनिए, now now let length of length of slot है जो कितना है एक्स मान लेते हैं, लेंथ ऑफ slot है जो एक्स मान लेते हैं, है ना, ठीक है। अब देखिए बहुत अच्छा से ध्यान से सुनना है। ये जो हमारा 685 आ रहा था क्या रिमेनिंग लेंथ ऑफ वेल्ड, इसी को हमको किसमें डालना है, slot में डालना है, slot में डालना है, ठीक है। तो टोटल slot में आप कितना डाल सकते हैं, एक्स यहाँ से, एक्स यहाँ से, एक्स यहाँ से और एक्स यहाँ से, यानी फोर एक्स, है ना। सो this imply हम क्या लिख सकते हैं बताइए, क्या लिख सकते हैं बताइए तो, x plus x plus x plus x, ये किसके इक्वल होना चाहिए, 685 को इक्वल होना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है यार, 685 के इक्वल होना चाहिए। So this imply, this imply four x बराबर कितना हो गया 685। सो this imply x क्या हो गया बताइए, 685 डिवाइडेड बटा 4, ये आपका आ रहा है 171.25, 171.25 एम एम। बट क्या करेंगे हम, थोड़ा बढ़ा कर लेंगे, थोड़ा बढ़ा कर लेंगे ताकि सेफ रहे, है ना। So let us provide, so let us provide, provide, let us provide x is equal to 175 M M. कितना प्रोवाइड कर दें, थोड़ा बढ़ा कर कर देते हैं। लेंथ ऑफ slot कितना प्रोवाइड कर रहे हैं, 175 एम एम, बहुत अच्छा, 175 एम एम, है ना। यानी ए कितना हो गया बताइए, ए कितना हो गया, 175 एम एम हो गया, है ना, ए 175 एम हो गया, ठीक है। तो हो गया, बस यही करना था हमें। क्या निकालना था, डिजाइन का मतलब क्या होता है, जो रिमेनिंग चीज है उसका वैल्यू निकालना, है ना। जो हमें टोटल आया था 1500 समथिंग वेल्ड, उसको एकोमोडेट कराना था, 1535 आया था, 1535 टोटल क्या कर दिया, एकोमोडेट करा दिया। यहाँ पे आप क्वेश्चन आपका एंड हो जाता है, यहाँ पे क्वेश्चन आपका एंड हो जाता है, ठीक है। ये 300 था और ये 250 था ना, ये आपका 250 है, यहाँ से यहाँ तक डेप्थ है ना, डेप्थ है ना, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन को एक तरीका से आप और कर सकते हैं, चाहे तो, चाहे तो ये फिगर जो लास्ट वाला फिगर है, ये फिगर आपको एग्जाम में बनाना पड़ेगा, ये फिगर आपको एग्जाम में बनाना पड़ेगा, तभी आपको फुल मार्क्स मिलेगा, तभी आपको कंपटीशन में खास करके फुल मार्क्स मिलेगा, है ना। ये जब फिगर आप बना देंगे तो, है ना। एक तरीका मैं और बता देता हूँ इसका, एक तरीका और बता देता हूँ। यहाँ पे सोल्यूशन एक एंड हो जाता है, एंड हो जाता है। और आप क्या कर सकते हैं बताइए, हमें टोटल कितना प्रोवाइड करना था बताइए, 1535 प्रोवाइड करना था। टोटल कितना एल इफेक्टिव था, 1535। तो 1535 कैसे कैसे कर सकते हैं बताइए, 300 नीचे से 300 ऊपर से, तो 300 प्लस 300 प्लस डेप्थ में कितना कर सकते हैं, 250, 250 प्लस slot के अंदर कितना कर सकते हैं, फोर एक्स, एप्टीट्यूड है, एप्टीट्यूड टाइप का है, फोर, फोर एक्स। तो यहाँ से भी जब सोल्व करेंगे तो एक्स क्या आ जाएगा बताइए, ये तो एफ टी है, यहाँ से भी सोल्व करेंगे तो एक्स आ जाएगा one seventy one point two five. फिर इसी को आप क्या करेंगे, बढ़ा कर ले लेंगे वन सेवेंटी फाइव एम, है कि नहीं, सिंपल है, सिंपल है, आपको जैसे मन है वैसे कीजिए, मैं दोनों तरीका बता दिया, है ना, दोनों तरीका बता दिया। Now move to the next one. ये देखिए यहाँ पर एक जो क्वेश्चन है, ये एक्चुअली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इंजीनियरिंग सर्विस में एक बार पूछा है ये वाला क्वेश्चन इस टाइप का, है ना। सो इसको ध्यान से देखिए, बोल क्या रहा है, कह रहा है circular plate 150 M M diameter, diameter है ना, is welded another plate by means of six M M fillet weld. यहाँ पे आपको fillet weld किया गया, यहाँ पे है जो fillet weld प्रोवाइड किया गया, यहाँ पे, यहाँ पे fillet weld प्रोवाइड किया दोनों तरफ, इधर भी और इधर भी, है ना, इधर भी। ये क्या हो गया, साइड भी हो गया, ये साइड भी हो गया, है ना। एक्चुअल में क्या है, और जो टॉप से देखेंगे तो ऐसा होगा, ये क्या है, सर्कुलर प्लेट है और एक मेन प्लेट है। तो इसमें अगर देखेंगे तो कैसा होगा बताइए तो जरा, चारों तरफ वेल्ड करना होगा, चारों तरफ आपको वेल्ड करना होगा, है ना, इस तरह से चारों तरफ इसका पेरीफेरी पे वेल्ड करना होगा, इस तरह से, इस तरह से वेल्ड है जो किया होगा, है ना। इसका डायमीटर कितना दिया हुआ है, 150 दिया हुआ है, ए वैल्यू कितना है, One five zero M M, one five zero M M, है ना। हमें क्या निकालना है, इसका जो साइज है, ये फिलेट वेल्ड का जो साइज है ये कितना है, S equal to six M M shown in the figure. Calculate the greatest twisting moment. Calculate the greatest twisting moment registered by the belt. Now see the figure exactly हो क्या रहा है। ये क्या है, ये आप एक सपोज कीजिए सर्कुलर बेल्ट है, ये सर्कुलर बेल्ट है, ये आपका मेन बेल्ट है, ये आपका क्या है, मेन बेल्ट है, है ना, ये आपका मेन बेल्ट है। इसी तरह से वेल्डिंग किया गया, इसको इस पर रखिए, इस तरह से वेल्डिंग रखिए और इसके चारों तरफ क्या कर दीजिए, वेल्ड कर दीजिए, वेल्ड कर दीजिए, है ना, वेल्ड कर दीजिए, ठीक है। ऐसा पाइप भी हो सकता है। अब इसमें क्या होगा, टॉर्क लगाएँगे इस तरह से, इस तरह से क्या करेंगे, टॉर्क लगाएँगे, तो उसी कितना टॉर्क ट्रांसफर हो सकता है उस टॉर्क का वैल्यू निकालना है। कितना टॉर्क हम इससे ट्रांसफर कर सकते हैं उस टॉर्क का क्या करना है, वैल्यू निकालना है। तो बहुत सिंपल है, देखिए कैसे, बहुत सिंपल है। हम क्या करेंगे, आपको यहाँ पे टाउ वी एफ का वैल्यू लेना है, जो टाउ वी एफ का वैल्यू लेना है वो लेना है one zero eight, one zero eight mega pascal लेना है, वन जीरो एट मेगा पास्कल लेना है, वन जीरो एट मेगा पास्कल लेना है। सो टोटल सेफ लोड यदि निकालें, टोटल सेफ लोड यदि निकालें, है ना, टोटल यदि सेफ लोड निकालें तो कितना हो जाएगा, टोटल सेफ लोड अगर निकालें, total safe load transfer by circular plate, by circular plate क्या हो जाएगा, पी डब्ल्यू के बराबर होगा, पी डब्ल्यू के बराबर होगा। इसका वैल्यू कितना होगा बताइए, L effective into throat thickness into tau V F into tau V F. अब एल इफेक्टिव क्या होगा बताइए, ये चारों तरफ क्या गया, चारों तरफ क्या गया है ना, तो इसका टोटल लेंथ कितना होता है, पाई इंटू डी हो गया, पैरामीटर के बराबर हो जाएगा, pi into D diameter into throat thickness क्या होगा, के into S, K into S into tau V F, है ना। देखिए क्वेश्चन जो ऑब्जेक्टिव पूछता है अच्छे एग्जामिनेशन में, वो आपको दो सब्जेक्ट को कंबाइन करके पूछता है, है ना। यहाँ पे टॉर्क का भी बात किया है, मतलब स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल को इसमें क्या क्या इंसर्ट कर दिया, है ना। सो फाइव डी है, फाइव इंटू डी, डी कितना है वन फिफ्टी, वन फिफ्टी इंटू के कितना जीरो पॉइंट सेवन इंटू एस कितना six M M into one zero eight, वन जीरो एट। इसको इक्वेशन वन मान लीजिए, इसको इक्वेशन वन मान लीजिए, है ना। चलिए अब देखिए, अब देखिए अब क्या करेंगे। दूसरी बात कि ये क्या हो गया, न्यूटन में आएगा, किसमें आएगा, किस यूनिट में आएगा, न्यूटन में आएगा, न्यूटन में आएगा, है ना। यहाँ पे जो टॉर्क कितना लग, इस पे टॉर्क कितना लगा सकते हैं बताइए। टॉर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस होता है। टॉर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस होता है, है ना, फोर्स इंटू डिस्टेंस होता है। तो यहाँ से आप इधर लगा सकते हैं, यहाँ से आप इधर लगा सकते हैं, है ना, यहाँ से आप इधर लगा सकते हैं, यहाँ से आप इधर लगा सकते हैं, है कि नहीं। ओके, सो देखिए यहाँ पे टॉर्क कितना ट्रांसफर कर सकते हैं, यही पी डब्ल्यू आया है, पी डब्ल्यू इंटू इस डिस्टेंस से यदि गुना कर दें, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होता है, टॉर्क होता है, है ना। तो क्या होगा, सेंटर के अबाउट टॉर्क दे रहा होगा, ये सेंटर के अबाउट क्या दे रहा होगा, टॉर्क दे रहा होगा। इसी के अबाउट मूव करेगा ना, सेंटर के अबाउट क्या होगा, मूव करेगा। तो force into perpendicular distance, perpendicular distance कितना हो जाएगा बताइए, ये डिस्टेंस कितना होगा, डी बाई टू होगा। ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, डी बाई टू हो जाएगा। ये डिस्टेंस कितना होगा, डी बाई टू हो जाएगा ना, ठीक है। तो देखिए इसी को क्या हो जाएगा, टॉर्क बराबर अगर लिखें, अगर टॉर्क, टॉर्क बराबर हम लिखें, यस, अगर टॉर्क बराबर लिखें, टॉर्क को किसे डिनोट करते हैं, टी से, है ना। तो टी बराबर क्या उतना हो जाएगा, P W into D by two into D by two, है कि नहीं, यही टॉर्क होगा ना। तो पी डब्ल्यू तो निकाल चुके हैं, पी डब्ल्यू है कितना, pi by pi into one fifty into zero point seven into six into one zero eight into D by two, one fifty by two, है ना। यूनिट क्या होगा इसको, किलो न्यूटन मीटर। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो सोल्व करने के बाद आ रहा है सोलह पॉइंट जीरो टू। एक्चुअल में क्या आएगा, न्यूटन एम एम में आएगा, न्यूटन एम एम में आएगा। तो उसको क्या करने का, करना पड़ेगा, ten to the power six से डिवाइड करना पड़ेगा। टेन टू पावर सिक्स से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। चलो मैं लिख ही देता हूँ, अदरवाइज आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे यूनिट में, है ना। ए एक्चुअल में आएगा आपको, ए आएगा न्यूटन एम एम में, न्यूटन एम एम में आएगा, है ना। बट अगर इसको आप टेन टू पावर सिक्स से डिवाइड कर देते हैं तो किसमें आ जाएगा, किलो न्यूटन मीटर में आ जाएगा, है ना। टेन टू पावर सिक्स से इसको डिवाइड कर देते हैं, मतलब डिवाइड कर दें, टेन टू पावर सिक्स से डिवाइड कर दें, या फिर आपको ten to power minus six से मल्टीप्लाई कर दें, दोनों क्या बात सेम है। टेन टू पावर सिक्स से डिवाइड करें या टेन टू पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें, तो टेन टू पावर माइनस सिक्स से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, किलो न्यूटन मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, किलो न्यूटन मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना, किलो न्यूटन मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, तो डायरेक्ट मैं लिख देता हूँ कितना 16 पॉइंट सोल्व करने के बाद आ रहा है 16.02 किलो न्यूटन मीटर टॉर्क का वैल्यू, है ना। जो भी यहाँ सोल्व करने कर आएगा उसको क्या करेंगे आप, जो भी यहाँ सोल्व करके आएगा उसको टेन टू पावर सिक्स से डिवाइड कर देंगे तो किलो न्यूटन मीटर में आ जाएगा, है ना। यहाँ पे वैल्यू किसमें है, न्यूटन एम एम में है, उसको किलो न्यूटन मीटर में कन्वर्ट करना तो टेन टू पावर सिक्स से क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा। तो ये तो था आज के lecture के बारे में, है ना, है कि नहीं। अब देखिए नेक्स्ट lecture में कुछ क्वेश्चन और इस पे करेंगे, क्योंकि फिलेट वेल्ड से बहुत क्वेश्चन आता है एग्जाम में, है ना। तो कुछ क्वेश्चन का प्रैक्टिस और करेंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन का जो कंपटीशन वगैरह में पूछा हुआ है प्रीवियस एग्जामिनेशन में, वो सब क्वेश्चन करेंगे। उसके बाद इस नेक्स्ट क्लास में ये टॉपिक है जो एंड हो जाएगा, नेक्स्ट क्लास में ये टॉपिक काफ़ी अच्छे से है जो एंड हो जाएगा, है ना। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, है ना। So this is all about today session, thank you for watching, all the best, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।